नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी UP triple S C PET के माध्यम से, पीईटी के माध्यम से, जिसका पीईटी में 50% पाए हैं अभ्यर्थी, वही आवेदन कर पाएंगे। यह योग होगी योग्यता ट्रिपल सी सर्टिफिकेट अनिवार्य है। लिपिक भर्ती के लिए कमेटी गठित होगी। UP NHM CHO 2800 post, क्या शॉर्ट लिस्ट हुए सभी अभ्यर्थियों को मिलेगा नियुक्ति पत्र? UP NHM CHO 510 और उनसठ post waiting list short list हुए अभ्यर्थी फाइनल नियुक्ति पत्र के संबंध में कब तक इन लोग को मिलेगा? दोस्तों, मैं वन बाय वन सभी अपडेट क्लियर कर रहा हूं। जो भी भाई बहनें चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे पहले मैं आप लोग को UP triple S C PET में 50% पाने वाले जो अभ्यर्थी हैं आवेदन कर सकेंगे उन्हीं के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। यह वीडियो सभी भाई बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, वीडियो में सबसे पहले मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ, यह देखिए दोस्तों, एडेड माध्यमिक विद्यालय की चयन प्रक्रिया जारी। शिक्षणेतर भर्ती में पीटी में 50% वाले ही कर सकेंगे आवेदन। अब इसमें देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, लखनऊ से ये न्यूज़ है दोस्तों। शासन ने सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय में लिपिक और शिक्षणेतर पद पर भर्ती के नियम कायदे जारी कर दिए हैं। इसके लिए पीटी में 50% या उससे अधिक परसेंटाइल स्कोर हासिल करने वाले ही आवेदन कर सकेंगे। इन विद्यालय में चयन के लिए संबंधित प्रबंधक की अध्यक्षता में कमेटी बनेगी। अपर मुख्य सचिव माध्यमिक शिक्षा आराधना शुक्ला की ओर से शासनादेश जारी हो गया है। इसके लिए इसके अनुसार आवेदन पंजीकृत डाक से भेजना होगा। आवेदन जो भेजना होगा पंजीकृत डाक से भेजना होगा। और भर्ती में ईडब्ल्यूएस को 10% आरक्षण दिया जाएगा। अभ्यर्थी की आयु चयन वर्ष की 1 जुलाई को न्यूनतम 18 वर्ष या अधिकतम 40 वर्ष होनी चाहिए। आरक्षित अभ्यर्थियों को उच्चतर आयु में नियमानुसार छूट मिलेगी। दिव्यांगजनों को अधिकतम आयु में 15 वर्ष की छूट मिलेगी। सामान्य व पिछड़े वर्ग के लिए 750 रुपये और एस सी एस टी के और ई डब्ल्यू एस के अभ्यर्थियों के लिए 500 रुपये आवेदन शुल्क लिया जाएगा। यह होगी शैक्षिक अर्हता। शैक्षिक अर्हता में क्या क्या दिया गया है, बहुत अच्छे से ध्यान से देखिएगा। एक लाइक जरूर करिएगा दोस्तों। यह इसमें अभ्यर्थी माध्यमिक शिक्षा परिषद की इंटरमीडिएट या समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण हो, हाई स्कूल इंटर में अलग अलग विषय के रूप में कंप्यूटर साइंस ट्रिपल सी या समकक्ष प्रमाण पत्र या कंप्यूटर साइंस में डिप्लोमा या degree P G D C A, B C A, M C A और एजुकेशन या B A B tech, M S C, M B A में कम से कम एक सेमेस्टर में कंप्यूटर कोर्स का होना अनिवार्य है। और इसमें दिया गया है कि हिंदी, ये देखिए दोस्तों, इसमें दिया है साफ साफ कि हिंदी में टाइपिंग की गति 25 व अंग्रेजी में 30 शब्द प्रति मिनट होने चाहिए। विज्ञप्ति के पदों की संख्या के तीन गुना जो विज्ञप्ति में जो पद रहेंगे, उस पदों के पदों की संख्या के तीन गुना अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए बुलाया जाएगा और साक्षात्कार का अंक जो होगा वो बीस अंक का होगा, यानी अस्सी नंबर जो है आपके परसेंटाइल से लिए जाएंगे और उसके बाद जो है जो परसेंटाइल रहेगा टोटल सौ नंबर रहेंगे और बीस परसेंट का जो है आपका इंटरव्यू होगा। उसके बाद दोस्तों मैं आप लोग को बता रहा हूँ, लिपिक भर्ती के लिए बनेगी कमेटी। जो लिपिक भर्ती होगी उसमें कमेटी बनेगी। सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय में लिपिक और शिक्षकोत्तर पद पर भर्ती के लिए संबंधित स्कूल के प्रबंधन अध्यक्ष कमेटी बनाएंगे। यह आपने देख ही लिया कि शिक्षकेतर भर्ती में पीटी 50% वाले ही आवेदन कर सकेंगे। इसके पूरी डिटेल हमने आपको बता दिया है। अब इसके बारे में बता रहा हूँ दोस्तों, UP NHM CHO 2800 post का में जो शॉर्ट लिस्ट हुए हैं अभ्यर्थी, 2800 पोस्ट में 2800 अभ्यर्थी शॉर्ट लिस्ट हुए हैं, उनके लिए सबसे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। सभी डॉक्यूमेंट अच्छे रहेंगे तभी जो है उन लोगों का जो है फाइनल नियुक्ति पत्र मिलेगा। अगर कोई भी डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम है, कोई भी समस्या है, तो उन लोगों का जो है नियुक्ति रोक दिया जाएगा। जो कंप्यूटर बेस्ड आप लोगों का परीक्षा हुआ था 2800 पोस्ट कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए, मैं उसी की बात कर रहा हूं। तो आप लोग डॉक्यूमेंट सभी तैयार कर लीजिए, क्या-क्या डॉक्यूमेंट रहेगा उसके लिए मैं एक वीडियो बनाने जा रहा हूं। वह वीडियो आप लोग देखकर टोटल डॉक्यूमेंट तैयार करके आप लोग अपना जो है CCHN जो आप लोगों का ट्रेनिंग होगा, जहाँ पर होगा, जिस सेंटर पे होगा, आप लोग अपना सेंटर देख ही लिए होंगे, अपना नाम भी लिस्ट में देख लिए होंगे। और उसके बाद जो है जो आप लोग को नियुक्ति पत्र मिलेगा वो फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही एक लिस्ट अभी और निकलेगी, उसके बाद आप लोग को फाइनल नियुक्ति पत्र मिलेगा। और इसके बाद दोस्तों मैं आप लोग को बता रहा हूँ, UP NHM CHO 510 अभ्यर्थी जो शॉर्ट लिस्ट हुए थे, जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया है और उनसठ पोस्ट जो वेटिंग लिस्ट वाले हैं उनकी भी प्रक्रिया जो है अंडर प्रोसेस में है। जल्द ही यह लोग भी जो है फाइनल नियुक्ति पत्र पा जाएंगे। इन लोगों को बस केवल फाइनल नियुक्ति पत्र ही देना है, इन लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया है। तो जैसे ही जो भी अगली अपडेट निकलती है मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक जरूर पहुंचाऊंगा। जो भी भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और जैसे भी जो भी रहेगा मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक अपने ज़रूर पहुँचाऊँगा। और UP NHM CHO पाँच सौ दस उनसठ वाले जो है घबराए ना, जो भी अभ्यर्थी हैं जल्द ही उन लोगों को नियुक्ति पत्र मिल जाएगा। जो भी जो है विभाग की तरफ से सब कुछ सही चल रहा है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।